खाना उतना ही जरूरी है जितना कि सांस लेने के लिए हवा। खाना वो होता है जो हमारे काम का हो, जिसे हम खरीद पाए, जिसे हम एक्सेस कर पाए। खाना हो, ये सबसे बड़ी बात है फूड सिक्योर को इंश्योर करने के लिए। मेरे देश में खाना होना चाहिए, मेरी रेंज में खाना होना चाहिए, कुछ होना हो खाने के लिए खाना चाहिए भैया, मर नहीं सकते हैं। अरे कौन नहीं अच्छा खाना खाना चाहता, पर उस अच्छे खाने के लिए पैसा चाहिए। सरकार ने अनाज ले लिया, सरकार ने यह भी तय कर दिया हम कम रेट पे देंगे, बट कैसे? जैसे मदर डेयरी पे जो दूध आप देख रहे हैं उसे सरकार डिसाइड करती है, वहां जो फलों के दाम है वो दिल्ली सरकार डिसाइड करती है। हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के? सो कैसे हैं हमारे बच्चे और कैसी चल रही है आप लोगों की प्रिपरेशन? I hope कि अभी तक के सारे लेक्चर्स आपके लिए बहुत यूजफुल रहे होंगे और आपने उनका भरपूर यूटिलाइजेशन किया होगा अपनी एग्जाम प्रिपरेशन में। ऐसे ही एक और लेक्चर आपके लिए मैं लेके आया हूं जिसका नाम है food security in India. Bharat में जो FOOD SECURITY हुई है वो आप देखेंगे कि उसने एक लॉन्ग जर्नी जो है तय की। शुरुआती हालातों में हमारे पास उस तरीके की जो स्टैंडिंग पोजीशन थी FOOD SECURITY के मामले में वो वैसी नहीं थी, बट एक टाइम ऐसा आया जब हम लोग पूरी तरीके से डिपेंडेंट होना बंद हो गए किसी भी नेशन से और हम खुद में सेल्फ सफिशिएंट हो गए। यही सब चीजें, ऐसी बातें आज आप पढ़ने वाले हैं कि कैसे FOOD SECURITY हुई, कैसे क्या हुआ और कैसे ये चीज़ जो है स्टार्ट हुई थी, किस पीएम ने FOOD SECURITY के जो एक स्टेप, इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया तो उसके लिए कुछ एक, एक पर्टिकुलर जिसमें क्रॉप प्रोडक्शन को बहुत ही बूस्ट मिला, उसके लिए कुछ स्टैम्प, स्पेशल स्टैम्प रिलीज की। ये सब बातें आप आज पढ़ने वाले हैं, तो बने रहिएगा मेरे साथ। आज मैं आपको FOOD SECURITY IN INDIA पढ़ाने वाला हूं। एक और छोटा सा लेक्चर बहुत फटाफट कट टू कट रखने वाले हैं। FOOD SECURITY IN INDIA की बात कर रहे हैं बच्चों, किसकी बात कर रहे हैं? FOOD SECURITY in INDIA की बात कर रहे हैं। चलिए, कैसा रहने वाला है? अगेन वही वन शॉट रहने वाला है, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपना one shot complete lecture. Food security की बात है, खाना उतना ही जरूरी है जितना कि सांस लेने के लिए हवा और पीने के लिए पानी। ये इतना ही इंपॉर्टेंट है और ये भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, FOOD SECURITY उतना ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों? What is food security? सबसे पहले हम पढ़ेंगे what is food security. Food security होता क्या है? देखिए, खाद्य सुरक्षा, खाने की सुरक्षा मतलब खाने की अबिलिटी, खाने को एक्सेस करने की जो पावर है लोगों के पास वो होना चाहिए, साथ ही साथ उसको अफोर्ड करने के रेंज में भी आना चाहिए। खाना सामने पड़ा है, आप उसे खरीद नहीं पा रहे हैं, आप उसे खा नहीं पा रहे हैं। मान लीजिए कह दिया खाना पड़ा है, भाई वो सड़ा हुआ पड़ा है, हमारे किसी काम का नहीं है। खाना वो होता है जो हमारे काम का हो, जिसे हम खरीद पाए, जिसे हम एक्सेस कर पाए। तो तीन बातें ध्यान रखिएगा FOOD SECURITY में क्या आता है, एक्सेसिबिलिटी, अवेलेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी। सबसे पहली बात करते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ फूड। खाना हो, ये सबसे बड़ी बात है फूड सिक्योर को इंश्योर करने के लिए। भाई फूड सिक्योर कैसे होगा? खाना है तभी तो होगा। सबसे पहले फूड होना चाहिए, फूड को एक्सेस भी कर पाए, वो हम लोग उसको जो है ना मतलब देख पाए, उस तक पहुंच पाए। नेक्स्ट is उसको अफोर्ड भी कर पाए। आप दुकानदार तक पहुंच गए, खड़े खड़े देख रहे हैं, देखा जाए कभी कभी, जैसे अब मैं अपना बताऊं तो मैं कई बार जिंदगी में ऐसी चीजें खाने की इच्छा होती है, यकीन मानो, बेशक आज आप लोग सोच रहे होंगे कि टीचर है सर पैसा कमाते फिर भी नहीं खरीद पा रहे। बहुत सारे ऐसे आइटम्स हैं मार्केट में खाने के लिए जिन्हें मैं सिर्फ मतलब देखता आ रहा हूं कई सालों से कि कभी से खा पाऊंगा, कभी से खा पाऊंगा। मतलब ये प्रैक्टिकल है। हो सकता है मेरे पास उतना पैसा ना हो, मुझे बहुत कॉस्ट इफेक्टिव लगता है कि यार इसकी जगह कुछ और खा लेते, पेट ही तो भरना है। So there has to be something, there has to be access power, affordable power and availability of food for the every citizens in the country. उनके पास ये चीज होनी चाहिए। तो सबसे पहले डिसाइड करते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ फूड क्या होता है। खाना किसी भी प्रकार से देश में होना चाहिए, चाहे नहीं है इंपोर्ट करो, स्टॉक में लाओ, जो भी सरकार के पास खाना है कहां होगा, या तो बाहर से लाएंगे, या इस साल प्रोड्यूस हुआ होगा, या फिर स्टॉक में पड़ा होगा। ये सारा खाना आपको क्या बताता है, अवेलेबिलिटी ऑफ फूड देश में है। बात करते हैं एक्सेसिबिलिटी क्या होता है। भाई मेरी रेंज में होना चाहिए। तुम कह रहे हो खाना पड़ा है जाके ले आओ उससे अमेरिका से, मैं वहां जाके ले आऊंगा, या तुम कह दो जर्मनी से जाके ले आओ, और तुम कह दो वहां जाके फ्रांस से जाके ले आओ, मैं इधर थोड़ी जाऊंगा। मेरे देश में खाना होना चाहिए, मेरी रेंज में खाना होना चाहिए। अफोर्डेबिलिटी ऑफ फूड, ये ले खाना लिया भाई जोगिंदर जी, अब खाना खा लो। मैंने कहा हाँ खाना खाएंगे। कैसे दिया चावल? बोले तीन हजार रुपए किलो। तीन हजार रुपए किलो? मैं कहा इसको वहीं की वहीं वापस लो, अपने को नहीं चलता भाई, अपने को तो ऐसा चल जाएगा बाजरा, पेटी तो भरना है। सो खाने का मतलब ये है जब आपके खाने की अवेलेबिलिटी हो, जब खाने की एक्सेसिबिलिटी हो और आप उसे अफोर्ड कर पाए। अफोर्ड मतलब you have enough money to buy that product. अगर आपके पास इतना पर्याप्त पैसा है, आप उस चीज को खरीद सकते हैं, तो भैया आप FOOD SECURITY की कैटेगरी में आ गए हैं। और यही फूड सिक्योरिटी करने के लिए जरूरी है, क्योंकि खाना होना ही काफी नहीं है, खाने को गरीबों तक उनकी रेंज में पहुंचाना ही एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। और इसके लिए आप देखेंगे आगे राशन शॉप्स खुली थी, पीडीएस जिसे हम कहते हैं वो खुला, स्टॉक बनाए गए, पढ़ेंगे बारी बारी। चलिए, why food security? Now the question is, पहली बात है कि FOOD SECURITY क्या है, पढ़ लिया, खाने की एबिलिटी, खाने की एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी, खाने की affordability. Now the question is why food security? अरे कर क्यों रहे हैं, जरूरत ही नहीं है। अब भैया हम तो सोलर प्लेट लगी है ना हमारी कमर में, हम तो उससे चलते हैं। वाई FOOD SECURITY? तो सुनिए, देश में कभी भी कोई आपदा है, जैसे कोविड आया था, बाढ़ आ जाए, भूकंप आ जाए, कोई भी नेचुरल कैलेमिटी डिजास्टर आ जाए, होगा क्या, अमीर हो चाहे गरीब, खाते सब खाना ही है। अगर बाढ़ आई है तो अमीर के लिए ऐसा नहीं है, अमीर के घर तक अरे बाढ़ अमीर है रे चल छोड़, इधर मुड़ गरीब की तरफ, ऐसा नहीं करती नेचुरल कैलेमिटी। नेचुरल कैलेमिटी किसी को नहीं बख्शती है। नेचुरल कैलेमिटी, नेचुरल कैलेमिटी में सबका नुकसान होता है, चाहे वो रिच हो चाहे वो पुअर हो, चाहे वो एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन हो, वेदर ही is poor और rich, he might be, she might be affected. वो अफेक्ट हो सकता है। क्यों? क्योंकि due to shortage of food. अरे जब बाढ़ आ रही होगी तो फसल गायब हो चुकी होगी, तो भैया तेरे लिए खाना नहीं, मेरे लिए खाना नहीं, तो भूखे मरेंगे क्या? तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जब कोई भी नेचुरल कैलेमिटी आती है तो एग्रीकल्चर डिस्टर्ब होती है, एग्रीकल्चर डिस्टर्ब होती है तो एग्रीकल्चर के प्राइस शूट अप हो जाते हैं, मतलब कि एग्रीकल्चर प्राइस बढ़ना शुरू करते हैं। और जब प्राइस बढ़ते हैं ना बच्चों, तो लोग खाना अफोर्ड नहीं कर पाते, क्योंकि जो खाना कल तक दस का था वो आज हजार का बिक रहा है, तो मैं अफोर्ड नहीं कर पाऊंगा। और जब ऐसी स्थिति बड़े लेवल पे हो जाए, मान लो पूरे भारत में अगर चार पांच स्टेट में ऐसे बाढ़ आ गई, तो वहां लोग खाना नहीं अफोर्ड कर पाएंगे, खाना नहीं अफोर्ड कर पाएंगे तो क्या हो रहा है, ये एक प्रॉब्लम क्रिएशन होने वाली है और नाम उसका होगा फेमाइन। लोग भूख से मरने लगेंगे, भूखमरी आ जाएगी। क्यों? जब हमारे पास खाना है बट हमारे पास उतना पैसा नहीं है। आ गया ना वही केस, फूड एक्सेस।
फूड अफोर्डेबिलिटी। अगर इन तीनों में से कोई भी स्टेप हटता है तो हम ऑब्वियसली फेमाइन, स्टार्वेशन, इन सब का शिकार होने वाले हैं। तो FOOD SECURITY क्यों जरूरी है? क्योंकि भाई कोई भी नेचुरल कैलेमिटी आए उस केस में अगर हमारे पास खाना हमारे पास बना रहेगा, ज्यादा रेंज में बना रहेगा, तो खाने के प्राइस महंगे नहीं होंगे, खाने के प्राइस महंगे नहीं होंगे तो हम खाने को खरीद पाएंगे। इसीलिए आपने देखा होगा जब भी कोई नेचुरल कैलेमिटी आती है ना, लोग पचास पचास किलो राशन अपने घर में बटोरना शुरू कर देते हैं। ना जाने वो कैलेमिटी कब तक कंटिन्यू करे, ना जाने वो कैलेमिटी कब तक रिकवर हो गई उससे हम, तो फिर खाना तो चाहिए, क्योंकि सबसे पहले कुछ होना हो खाने के लिए खाना चाहिए भैया, मर नहीं सकते हैं। सो, ऐसी सिचुएशन ना आ जाए इसलिए जो है फूड सिक्योर किया जाता है। Now the question is what is famine? Sir आपने एक टर्म बोली व्हाट इज फेमाइन। फेमाइन क्या है? फेमाइन की अगर मैं बात करूं, फेमाइन, फेमाइन वो चीज है जिसकी वजह से बड़े लेवल पर डेथ होती है, वाइड स्प्रेड डेथ होती है। क्यों होती है? जब आपको भूखमरी आ जाए। भूखमरी मतलब आप खाना खरीद नहीं पा रहे, खाना अफोर्ड नहीं कर पा रहे, खाना आपको मिल नहीं रहा, तो आपकी आंतड़ियां जो हैं वो नजर आने लग जाती हैं, जैसे ये आ रहे हैं। तो ये स्थिति बहुत बुरी है, ये सब स्थिति बहुत बुरी है। कोई बीमारी फैल गई, कोई महामारी आ गई, कोई नेचुरल कैलेमिटी आ गई, आप खाना नहीं अफोर्ड कर रहे, भूखमरी आ रही है, इसके कारण क्या होता है? आपके पास पानी भरा, आप मजबूर हो जाओगे, भाई पानी पीना है, प्यास लगी है। आपने गाय को देखा होगा कि मजबूरी में गंदी थैलियां खाना शुरू कर देती है, गंदी जगह से पानी पीना शुरू कर देती है। कुत्ता ही देख लो ऐसे करके करता रहता है। अभी क्या ना कि अभी आप गंदा पानी पिएंगे, गंदा पानी पिएंगे, खराब खाना खाएंगे, जब आपको खाना नहीं मिलेगा तो आप ऐसा सड़ा हुआ खाना खाते हैं। बहुत सारे लोग हैं, आपने देखा होगा रेडी पे जब रेडी जो होती है, फलों की जो रेडी होती है, फ्रेश फ्रेश फल सौ रुपए दो सौ रुपए किलो सेब बिक गई, लास्ट में देखना आप तीस चालीस रुपए किलो सेब बेचते हैं, वो रोटन खराब बेकार सेब होती है, उसे गरीब खाता है। उससे क्या होगा? अंदर बॉडी में प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम कैसी होगी? आपके शरीर में कई बीमारियां जन्म लेती हैं। तो क्या होता है? It causes loss of body resistance. आप एक ऐसी बीमारी अंदर डेवलप कर लेते हैं क्योंकि अभी आपको छींक आ रही है, कभी आपको जुकाम हो रहा है, कभी आपको बुखार हो रहा है, कभी आपके सर दर्द हो रहा है, कभी आपकी बॉडी दर्द हो रहा है। इसका मतलब बॉडी की जो रेजिस्टेंस पावर है, बीमारियों से बीमारियों से लड़ने की जो ताकत है वो खोने लगती है और आप धीरे धीरे वीक होते हैं और धीरे धीरे इतने वीक होते हैं कि आप जमीन से सीधा फोटो में, यानी कि ऐसा ऊपर परमात्मा के पास पहुंच लेते हैं। आज तक अगर भारत में सबसे डिवेस्टेटिंग, सबसे खतरनाक, डिवेस्टेटिंग मतलब खतरनाक फेमाइन अगर इंडिया में आया है तो वो बंगाल फेमाइन है जो कि 1943 में आया था। और ये 1943 में फेमाइन ऐसा आया कि 30 लाख लोगों की मृत्यु इसमें हो गई, 30 लाख लोगों की मृत्यु हो गई। ऐसे ही आप देखेंगे एक रिसेंट में आपने पेंडेमिक कोविड नाइनटीन सुना होगा, इसने भी काफी लोगों की लाइफ पे असर डाला। अगर FOOD SECURITY नहीं होती, अगर स्टॉक में खाना नहीं होता, अगर सरकार के पास बफर स्टॉक नहीं होता, तो आज ये फेमाइन आज की तरह ही, मतलब इस फेमाइन की तरह ही आज ये कोविड नाइनटीन भी वही रूप अपना दिखाता। तो आप देख सकते हैं कि भाई इसमें जो आपको ज्यादातर लोग इंपैक्ट होते थे, इस बंगाल फेमाइन में जो ज्यादातर लोग इंपैक्ट हुए वो कौन थे? Agriculture labour, fisherman, transport, basically casual workers, middle class के जो लोअर क्लास के जो वर्कर्स हैं जिनका धंधा ऐसा है कि उनको अच्छे से तनख्वाह नहीं मिलती, अच्छा पैसा नहीं मिलता, वो लोग इस बंगाल फेमाइन में इफेक्ट हुए थे। ऐसा ही एक फेमाइन मैंने आपको बता दिया, कोविड नाइनटीन आया था। इसीलिए हम कह सकते हैं कि महामारी, बीमारी, कैलेमिटी, कोई भी अगर आपदा आती है, कोई भी नेगेटिव सिचुएशन आती है, तो हमको खाना तो एटलीस्ट चाहिए। That is why we are ensuring कि FOOD SECURITY है।
आई होप आपको यहां क्लियर हो गया होगा कि FOOD SECURITY क्यों जरूरी है ऐसी कंडीशन से बचने के लिए। ओवरऑल फूड इनसिक्योर पीपल कौन होते हैं, सबसे ज्यादा खतरा किसको है? तो देखिए खतरा सबसे ज्यादा उस आदमी को है जिसके पास जमीन या तो ना के बराबर है या बहुत ज्यादा गरीब है। दूसरा कौन? ट्रेडिशनल आर्टिसन, कोई चटाई बुनाई का काम कर रहा है, उसका जीवन ही उसी सहारे है। बाढ़ आ गई, कोई भूकंप आ गया, उसको किसको सामान बेचेगा? जब दुनिया में खाने के लिए लोग तरह से तरह सामान कौन खरीदेगा? दूसरी बात, छोटे छोटे कारीगर, किसी की रेडी की दुकान है, किसी की सब्जी बेचने की दुकान है, कोई पान बेचता है, कोई बस के बीच में नारियल बेचता है काट के, वो सब लोग। एंड डेस्टिट्यूट, गरीब लोग, भिखारी लोग, सबसे ज्यादा फर्क अगर पड़ता है तो इस क्लास को पड़ता है। अगर वहीं बात कर ले कि शहरों में किसको फर्क पड़ सकता है, ये तो हो गए ओवरऑल, कहीं भी रहे इन लोगों पे फर्क तो आना है। शहरों में अगर बात करें तो इल पेड ऑक्यूपेशन, मान लीजिए कोई ऐसा काम है मिस्त्री का है जिसमें बहुत कम आपने लेबर काम करा रखा है, आप उसको दो सौ रुपए दिन का, तीन सौ रुपए दिन का, हफ्ते में उसको मिला नहीं मिला, ऐसे काम, ऐसे धंधे जिनमें तनख्वाह कम मिलती है, पैसा कम मिलता है। कैजुअल लेबर मार्केट मतलब जैसे आज आपने देखा कि कहीं पर ना कोई लड़की का सामान आ गया शादी का, लड़की का बाप उठ के गया रोड पे, चौक पे गया, वहां पे दो लेबर बैठे थे, उठा लाया। तो कैजुअल लेबर कैसा हो गया, आज उसको लड़की का सामान उतारना था, मिल गया पांच सौ पांच सौ रुपए, बहुत खुश हो गए। अब ये रोज तो होने वाला नहीं है। दूसरा क्या मिस्त्री, आज मिस्त्री बैठा हुआ है कि भाई मैं पेंट ब्रश कर दूं, कुछ तुम्हारे घर में लिपा पोती कुछ कर दूं, ईंट वीट लगा दूं, वो भी कभी कभार होता है। सो यही लोग क्यों करते हैं? बिकॉज इनका जो काम है वो मेनली किस पे डिपेंडेंट है? सीजनल एक्टिविटी पे। सीजनल एक्टिविटी, लोग पूरे साल घर नहीं बनवाते, लोग पूरे साल अपनी बेटियों की शादियां नहीं कर रहे होते हैं, रुकते हैं लोग। ऐसे बहुत सारे काम हैं जिनमें पूरे साल नहीं चलता, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि वहां पर जो आपको एक्टिविटी देखने को मिलती है, जो आपको एक्टिविटी देखने को मिलती है, वहां पर वो एक्टिविटी ही उनके लिए गरीबी का कारण बनती है, क्योंकि जो एक्टिविटी वो कर रहे हैं वो पूरे साल नहीं चलेगी, इसलिए ये भी इंपैक्ट होते हैं। अगर क्लास सेक्शन की बात करें तो एसटी हो गया, एससी हो गया, अदर वीकर सेक्शन हो गए, ये भी इंपैक्ट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि या तो इनके पास जमीन बहुत कम है, आप देखना जनरली आपको ओबीसी एसटी एससी पे जमीन बहुत कम मिलेगी, वो दूसरों के खेत में काम कर रहे होते हैं, है ना, या फिर उनके पास अगर जमीन भी है तो इतनी सी है जिसमें वो अपने घर का पालन पोषण कर ले, वही बहुत बड़ी बात है। और अगर कैलेमिटी आई तो प्रोडक्शन भी गई, तो उनकी लाइफ पे भी इंपैक्ट आता है। और बात करें कौन हो सकता है, महिला। महिला कैसे हो सकती है? सुनिए, महिला की एक प्रॉब्लम है हमारे देश में, खासकर एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? आप देखना ज्यादातर बच्चे, जो रईसों की बात नहीं कर रहा, रिचनेस की बात नहीं कर रहा, I am talking about the women, मतलब जो टिपिकल इंडियन वुमेन है, जो गांव में और मिडिल क्लास में होती है, उनका क्या होता है कि अगर आपके पास अच्छा पैसा नहीं, अच्छा घर नहीं है, आप बहुत नॉर्मल क्लास से बिलोंग करती हैं, तो आपके पास ज्यादातर जो मिलेगा केस मिलेगा मेल न्यूट्रिशन का। ज्यादातर महिलाएं आप गांव में देखना पतली पतली रहेंगी, जब उनके बच्चे होते तो उनका वो जो पतलापन, उनकी जो बॉडी की कमी है वो उनके बच्चे में निकल के आती है मेल न्यूट्रिशन के मामले में। मां को मेल न्यूट्रिशन था, बच्चे को मेल न्यूट्रिशन हुआ, अरे मां पे ही खाने को नहीं था तो बच्चे को क्या खिलाते। ऐसे ही आप देखेंगे तो वो ऐसे बच्चे को पैदा करते हैं जिसको रिस्क होता है मेल न्यूट्रिशन का। मेल न्यूट्रिशन महिलाओं में बहुत देखा गया, उन महिलाओं का जो मेल न्यूट्रिशन है पास होकर उनके बच्चे में आ गया। आप देखेंगे जो बच्चे पांच साल से कम के हैं, जो माताएं प्रेग्नेंट हैं, जो मां प्रेग्नेंट है, जो माता अपने बच्चे को दूध पिलाती है, नर्सिंग मतलब जो मां अपने बच्चे को दूध पिलाती है, ये सबसे ज्यादा फूड इनसिक्योर कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि वो बच्चा आप देखना बहुत पतला सा सुगड़ा सा रहेगा, लाइफ सर्वाइव कर ले बहुत बड़ी बात है। मैंने ऐसे बहुत बच्चे देखे जिंदगी में जो बहुत कमजोर, बहुत बहुत ही मतलब जिसे कहते हैं ना, क्या कहूं मैं ऐसे वर्ड के लिए यार, ऐसा लगता है कि जान नहीं है इन बच्चों में। मैंने अपने सामने ऐसे बच्चे उठा के देखे, मतलब यार इसमें तो वजन नहीं, जान नहीं, कैसे सर्वाइव करेगा, क्योंकि हर एक के अंदर लीवर, फेफड़ा, किडनी है, शरीर में दम नहीं होगा तो किधर ही ऑर्गन पूरी तरीके से वर्क करेंगे। फिर मां को देखा, मैं बोला कुछ नहीं भाई, ये तो ऑब्वियसली इसीलिए क्योंकि उनके पास खाने के लिए नहीं था, उनके पास होता तो वो नहीं होता। सो इसलिए ये भी इनसिक्योर्ड कैटेगरी में आते हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे क्या कहता है? नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ये कहता है 1998-99 के हिसाब से कि ऐसे बच्चे और ऐसे महिलाओं की जो टोटल काउंटिंग है भारत में वो 11 करोड़ है। मजाक नहीं है यार, 11 करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है। 11 करोड़, 11 करोड़ बच्चे और महिलाएं आपकी मेल न्यूट्रिशन का शिकार है, कुपोषण का शिकार है। अब आप सोचिए इनमें से कितनों की डेथ भी होती होगी, ठीक है। लार्जेस्ट फूड इनसिक्योर रीजंस की बात करें, हमने सोसाइटी में बात कर ली कौन लोग होते हैं, एक क्लास बात करी, शहरों में कौन लोग होते हैं बता दिया, महिलाओं में बिल्कुल बता दिया। बात कर रहे हैं किसी एरिया वाइज की, तो सुनिए, उत्तर प्रदेश का आपका southern and east, south eastern area, इसके अलावा आपका Chhattisgarh, parts of MP, Bengal, Jharkhand, Orissa, Bihar and Maharashtra, ये वो स्टेट है जहां पर आपको जो है फूड इनसिक्योरिटी जो है देखने को मिलेगी, खाने की कमी देखने को मिलेगी। जनरली तो आप देखेंगे tribal people, S T, S C, इन क्लासों में प्रॉब्लम मिलती है, या किसी रिमोट एरिया में खाने को नहीं होता, बट ये हिंदुस्तान के बड़े बड़े इलाके, बड़े बड़े राज्यों में भी ये समस्या है, ये समस्या है। हंगर को बात करें, कैसे वो FOOD SECURITY का एक इंडिकेटर है, कैसे वो FOOD SECURITY का इंडिकेटर बन सकता है भाई, कैसे है इनसिक्योरिटी का इंडिकेटर, तो सुनिएगा, ये कोई एक मामूली बात नहीं है। अगर कोई आदमी बहुत भूखा है और वो भूखे पेट सोता है, इसका मतलब वो गरीब है, तो इसका मतलब ये पॉवर्टी लाता है। अगर आप भूखे हैं तो आप गरीबी के शिकार हैं। अटेनमेंट ऑफ FOOD SECURITY का क्या मतलब है फिर सरकार के सेम का? सरकार कह रही है हम अटेनमेंट ऑफ FOOD SECURITY लाएंगे। FOOD SECURITY कब आ सकती है भाई? FOOD SECURITY कब आ सकती है? जब आप दो बातें कहें, जब आप जो आज लोग भूखे हैं उनको अगर पेट भर खाना खिला पाए, या फिर आगे भविष्य में कभी जिंदगी में हंगर का कोई शिकार ही ना हो। आज भूखमरी मिटा दो और आने वाले भविष्य में कभी भूखमरी ना आए। इसके लिए क्या जरूरी था? स्टॉक होना खाने का। इसके लिए क्या जरूरी है? स्टॉक होने खाने का। तो वो आप देखेंगे, वो आप देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। डायमेंशंस ऑफ हंगर, हंगर किस रूप में देखा गया? तो हंगर दो तरीके के रूप में देखा गया। पहला क्रोनिक हंगर, दूसरा सीजनल हंगर। एक वो भूख जो सीजन के हिसाब से चलती है, आज काम मिला कोई भूखा नहीं है, कल काम नहीं मिलेगा भूखा बंदे को सोना पड़ेगा, दैट इज सीजनल. क्रॉनिक क्या होता है? जो इसलिए आ रहा है क्योंकि आपके पास एडुकेट डाइट नहीं है। आपको खाने के लिए कभी चार रोटी, कभी दो रोटी, कभी एक रोटी, कभी रायता, कभी सलाद, कभी कुछ कभी कुछ मिला, मतलब आप प्रॉपर डाइट नहीं ले पा रहे। प्रॉपर डाइट का ना होना क्रोनिक हंगर का है, ये बहुत खतरनाक है। और ये हंगर किसको मिलती है? सोचो भाई, अमीर आदमी होता है, थोड़ा सा रायता देना, थोड़ा सा रसगुल्ला देना, ऐसा दाल चावल मिक्स करके खाता है। गरीब आदमी का नहीं पता होता, तो उसके पास एडुकेट डाइट नहीं होती। क्यों नहीं होती? उसका रीजन है क्योंकि उसके पास इनकम नहीं है।
अरे कौन नहीं अच्छा खाना खाना चाहता, पर उस अच्छे खाने के लिए पैसा चाहिए, इनका पैसा नहीं है, तो इसी वजह से वो अपना खाना नहीं खरीद पाते हैं। और वो आप देखना, ज्यादातर गरीब आदमी का कैसा दाल चावल में काम चल गया, कभी एक अचार मिल गया, मछली चावल मिल गया, प्रॉपर खाना नहीं है, सिर्फ पेट भर रहे हैं जैसे तैसे। ये कैसा है? साइकिल रिलेटेड है, आज काम मिला कल नहीं मिला, फिर परसों मिला फिर नहीं मिला। सो गांव में ये कब होता है? सीजनल एक्टिविटी कब होती है गांव में ये? जब एग्रीकल्चर का सीजन आता है। साल के छह महीने किसी ने बुवाई करने के लिए बुला लिया तो काम मिल गया, फिर कटाई के लिए किसी और को बुला लिया, कटाई के लिए किसी और को बुलाया, बुवाई के लिए किसी और को बुला लिया। तो जो गांव में जो सीजन है एग्रीकल्चर का, इसकी वजह से उनको कभी काम मिलता है कभी नहीं मिलता है। शहर में आ जाए तो कैजुअल वर्क, वही मिस्त्री वाला एग्जांपल ले लीजिए, हर व्यक्ति शहर में पूरे छह छह महीने काम नहीं कराता है, कभी तीन महीने में घर तैयार हो रहा है, कभी साल में, कभी डेढ़ साल में, कभी काम नहीं मिल रहा है। तो ये सब एक्टिविटी के कारण सीजनल हंगर हम कह सकते हैं। क्या सॉल्यूशन है इनका, या ऐसे ही चलता रहेगा? सॉल्यूशन ये है कि आजादी के समय से ही भारत एक लगातार प्रयास कर रहा है कि हम अपने खाने के भंडार, हम इतना सेल्फ सफिशिएंट हो जाए फूड ग्रेन्स में कि भारत में कोई भूखा ना रहे। इसके लिए क्या देखेंगे, बहुत सारे स्टेप्स लिए गए, जिनमें से एक स्टेप था ग्रीन रेवोल्यूशन, जो एक मेजर स्टेप था, जिसने गेहूं और चावल की प्रोडक्शन को इतना बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया कि जिसकी वजह से हम फूड ग्रेन्स में सेल्फ सफिशिएंट हो गए। ये नाइनटीन सिक्सटीज में स्टार्ट हुआ था। इससे दो क्रॉप को फायदा मिला, व्हीट और राइस को। व्हीट और राइस को। इस बढ़ती हुई प्रोग्रेस को देखते हुए इंदिरा गांधी ने एक स्टैंप निकाली। जैसे आपने देखा होगा दस दस रुपए की बटुए की स्टैंप मिलती है, दो रुपए की, एक रुपए की। एक स्टैंप निकाली व्हीट की प्रोडक्शन को देखते हुए, जिसमें लिखा था वीट रेवोल्यूशन। वीट रेवोल्यूशन 1968 में होने वाली एक ऐसी क्रांति थी जिसने गेहूं के प्रोडक्शन को उठा के बूम पर रख दिया और लोगों के अनाज भंडार जो है, सरकार ने, मतलब सरकार के पास अनाज भंडार भरे तो लोगों की भूखमरी गायब करने में इसमें मदद मिली। बाद में वीट रेवोल्यूशन का इंपैक्ट, यही सब चीजें जो ग्रीन रेवोल्यूशन ने वीट को दिया, वही ग्रीन रेवोल्यूशन ने राइस को दिया। और धीरे धीरे देखते देखते हमें पता चला कि भैया हम लोग जो है गेहूं और चावल में अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट हो गए हैं। पर एक प्रॉब्लम है, एक प्रॉब्लम क्या है भाई, इसका इंपैक्ट जो उन राज्यों को मिला जिनके पास वो फैसिलिटीज थी जो ग्रीन रेवोल्यूशन का फायदा उठा सकती थी, जैसे पानी की उपलब्धता, बीज खरीदने के लिए पैसे, ट्रैक्टर, जेसीबी और आपके पास वर्कर काम कराने के लिए। इसका मतलब हर राज्य ऐसा नहीं था, तो हर राज्य ऐसा नहीं था तो फूड ग्रेन्स की ये जो सेल्फ सफिशिएंसी है वो हर राज्य में नहीं आई, हर राज्य में नहीं है। आज आप देखिए उत्तर प्रदेश में अगर आप बात करें तो जैसे ही मेरठ, बागपत इसकी बात आती है, गन्ना इतना महंगा बिक रहा है, पूरा उत्तर प्रदेश उस तरीके से ग्रो नहीं करा जिस तरीके से इस पार्ट ने ग्रो करके दिखाया। <coughs> सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट कहां मिली? उत्तर प्रदेश में 44 मिलियन टन गेहूं पैदा हुआ, <coughs> मतलब फूड ग्रेन पैदा हुआ, फूड ग्रेन ही कहेंगे। और सेकंड नंबर पे आया मध्य प्रदेश, जहां पर साढ़े तीस मिलियन टन फूड जो है ग्रेन्स प्रोडक्शन बड़ी देखने को मिली। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश वो दो ऐसे राज्य थे जिसने वीट के मामले में काफी सफलता पाई, और सफलता ऐसी कि उत्तर प्रदेश ने लगभग पौने सत्ताईस, और इसने करीबन 18 मिलियन टन जो है गेहूँ का प्रोडक्शन करके दिखाया। टोटल आप देख चुके हैं, टोटल आप देख चुके हैं 44 और 30, और इसमें गेहूँ का उत्पादन आप देख सकते हैं, वीट का प्रोडक्शन आप देख सकते हैं क्लियरली कि भाई कितनी अच्छी ग्रो हो रही है। Food security in India की बात करें, Food security in India की बात करें, <coughs> अब हमने गेहूँ और चावल उत्पादन कर लिया, तो अगर इसे हम देखें तो आज इंडिया जो है फूड, फूड ग्रेन्स के मामले में सेल्फ सफिशिएंट है, और ये पिछले 30 सालों में हुआ है। क्यों हुआ है? Because हमने वैरायटी ऑफ क्रॉप्स प्रोड्यूस करे हैं। हमने पहले वीट से शुरुआत की थी, फिर हम राइस तक पहुँचे, फिर पल्सेस, फिर हमने कई सारे मल्टी ग्रेन्स हमने बहुत उगाए, हमने कोकोनट, हमने कॉटन, हमने शीशम, ऑयल सीड्स, काफी सब कुछ उगाया। जिस अब इसकी वजह से क्या हो गया, हम लोग कभी तो बाजरा खाते हैं, कभी गेहूँ खाते हैं, कभी चावल खाते हैं, कभी ज्वार, मक्का, ऐसे हम काम चला लेते हैं। ठीक है, Food security सिस्टम के दो पार्ट हैं। Food security अगर आपको श्योर करनी है, अगर आपको यह है कि फूड मैं सिक्योर कर रहा हूं, उसके लिए दो बातें जरूरी है। एक तो आपका स्टॉक में खाना हो, और दूसरा उस स्टॉक को बांटने का साधन हो, उस स्टॉक को बांटने का एक जरिया हो, वे हो। बफर स्टॉक का मतलब है सरकार ने अनाज, अ, किसानों से ले लेके अपने गोदामों में भरने शुरू किए, इसका मतलब है गोदाम, ठीक है। और ये अनाज सरकार के पास आया कहां से? तो सरकार ने एक डिपार्टमेंट बनाया था इसके लिए, food corporation of India. Food corporation of India किसानों के पास जाता था। समय, आज अगर मान लो गेहूँ बोना है, उससे पहले एक प्राइस दे देते थे इनको कि भाई अगर आप गेहूँ करोगे तो आपको हम ये मूल्य आपके खरीदने का देंगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये फार्मर वन है, इसके पास एफसीआई जाता है और कहता है कि अगर आपने मान के चलो ऐसा शुगर केन किया, अब सरकार अपने हिसाब से इनसे प्रोडक्शन करवाएगी, शुगर केन किया तो हम आपके पर क्विंटल का, मान लो ऐसा क्विंटल अगर आपको नहीं समझ आ रहा कि 10 किलो का हम आपको 100 रुपया देंगे। उसने देखा अगर मैं गेहूँ करता हूँ तो 20 रुपए मिलते हैं, शुगर केन करता हूँ तो 100 रुपए मिलते हैं। तो इस तरीके से बंदा लालच में आया, लालच में आया तो क्रॉप प्रोडक्शन की, क्रॉप प्रोडक्शन करके सरकार ने खरीदा, खरीद के स्टॉक में पहुंचाया, स्टॉक से पीडीएस यानी कि राशन की दुकानें, इसका मतलब है राशन शॉप्स, राशन शॉप्स इनको दिया, इन्होंने जनता को दिया, तो खाना हो गया ना, सबके पास पहुँच गया। तो दो तरीके हैं फूड सिक्योर करने के, बफर स्टॉक और पीडीएस। बफर स्टॉक की बात बताऊँ तो यहाँ क्या होता था, अनाज के भंडार होते थे, स्टॉक किया जाता था, स्पेशली किसका, वीट एंड राइस का। इसको कौन लेता था, प्रोक्योर्ड बाय द गवर्नमेंट. भाई गवर्नमेंट ही इकट्ठा कर रही है, प्रोक्योर्ड मतलब ऑब्टेन्ड, सरकार ले रही है, किससे ले रही है, एफसीआई से ले रही है। एफसीआई क्या करती थी, खुद खाना आगे से परचेस कर रही है, किससे कर रही है, फार्मर से कर रही है। किन फार्मर से कर रही है, जिनके पास सरप्लस है। अरे जिनके पास बेचने के लिए अनाज होगा उन्हीं से तो खरीदेगी, जिनके खुद के लाले बांधे पड़े वो तुमको क्या देंगे। तो सरकार ऐसे फार्मर्स को कांटेक्ट करती थी जिनके पास सरप्लस फूड होता था। सरप्लस फूड उनके पास होता था जो ग्रीन रेवोल्यूशन का पूरी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, यानी कि अमीर फार्मर्स, अमीर फार्मर्स। तो सरकार ने खाना खरीद लिया भाई, फार्मर से एफसीआई, एफसीआई से सरकार, पहुँच गया गोदाउन। गोदाउन के बाद क्या है, जो food corporation of India FCI है, एफसीआई कैसे लेता था फार्मर से, उसके लिए वो एक प्री अनाउंस प्राइस देता था।
फ़सल बोने से पहले ही एक रेट दे देते थे किसानों को, जिसे हम कहते थे एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जिसे कौन डिक्लेयर करता था? गवर्नमेंट। एफसीआई एक ऐसा प्राइस दे रहा है जो भारत सरकार उसको बता रही है, और कब दिया जाता था? अनाज को बोने से पहले, ताकि किसान को पता रहे कि मुझे क्या बोना है। सरकार अगर कह रही है कि भाई शुगर केन के रेट देंगे, वीट के रेट देंगे, बताओ आप क्या करेंगे, अपने आप पता चल जाएगी। सो बफर स्टॉक की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्यों पड़ी? क्योंकि खाना बांटना था किन एरियाओं में? जिन एरियाओं में खाना नहीं होता था, जिन एरियाओं में खाना नहीं होता था, जिनमें ज़्यादा था। इक्वालिटी कैसे आएगी भाई? ये इंडिया है, मान लीजिए आपका ये पार्ट ए है, ये पार्ट बी है, यहाँ पे फ़ूड ग्रेन्स काफी है, यहाँ पे फ़ूड ग्रेन्स जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ से लेके यहाँ बांट देंगे तो यहाँ बैलेंस हो जाएगा। इससे क्या होगा? इससे बैलेंस हो जाएगा। तो फ़ूड ग्रेन्स को इसलिए स्टॉक किया जा रहा था ताकि खाना पूरे राज्य में एक बराबर बांटा जा सके। किन के बीच में बांटा जा सके? जो गरीब से गरीब है, जो नहीं खरीद पा रहे हैं। तो क्या महँगी रेट पे खरीदेंगे? नहीं, सरकार ने उनको कम रेट पे दिया, एट अ लोअर प्राइस। किससे लोअर प्राइस? मार्केट में अगर तीस रुपए किलो गेहूँ मिल रहा है तो सर हम आपको तीन रुपए किलो देंगे, आइए खरीदिए। गरीबों ने खरीदना शुरू किया, और जो प्राइस वो मार्केट से कम देते थे, सरकार ने जो प्राइस दिया उसे इश्यू प्राइस कहते हैं। इश्यू प्राइस हमेशा मार्केट प्राइस से कम होता था, हमेशा कम होता था। Now what is the use of PDS? सरकार ने अनाज ले लिया, सरकार ने यह भी तय कर दिया हम कम रेट पे देंगे, बट कैसे? क्या सरकार का एक एक मंत्री जाके गरीब के घर बांटेगा क्या? नहीं, इसके लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया पीडीएस। पीडीएस को हम राशन शॉप या फेयर प्राइस शॉप भी कहते हैं। राशन की दुकान जिसमें चीनी चावल तेल मिलता है, फेयर प्राइस इसलिए क्योंकि यहां पर मार्केट से कम दाम में मिलता है। सरकार ने डिपार्टमेंट बनाए, सरकार ने जो एफसीआई से खाना लिया था वो राशन शॉप पे रखा, बोला भैया बनिया बांट, बनिया बांट, किसको बांट? पुअर सेक्शन को। अमीर तो आएगा नहीं, अमीर तो होटल में बैठ के बड़े बड़े दुकानों से खरीद रहा है, आएगा। तो ऐसे ऐसे टोटल ऐसी इतनी राशन शॉप बनी, इतनी राशन शॉप बनी जहाँ से अनाज जो है गरीबों में बंटना शुरू हुआ। और कितनी राशन शॉप बनी बच्चों? साढ़े पांच लाख दुकानें खोल दी गई गरीबों के लिए। नाउ जिन फैमिली के पास राशन कार्ड होता था, भाई बस में यात्रा कौन कर सकता है जिसका टिकट हो, मेट्रो में यात्रा कौन कर सकता है मेट्रो कार्ड हो, भाई प्लेन में यात्रा कौन कर सकता है जिसका टिकट हो। तो इन दुकानों से सामान कौन ले सकता था? राशन की दुकान है तो राशन कार्ड जिसके पास होगा। तो इस राशन कार्ड के हिसाब से आप 35 किलो अनाज ले सकते थे, 5 लीटर केरोसिन ले सकते थे और 5 केजी शुगर ले सकते थे। केरोसिन स्टोव के लिए भाई, ताकि जला के खाना बना पाए, उस जमाने में गैस वगैरह का उतना था नहीं, केरोसिन का था। बट बाद में सरकार ने जैसे जैसे गैस आई केरोसिन को बंद कर दिया। गरीबों की बेशक चाह रही हो केरोसिन की, बट अब इसलिए नहीं क्योंकि इसका यूज मिसयूज में बदल गया, लोग गलत हरकत कर रहे थे। राशन कार्ड तीन तरह के सरकार ने जारी किए, पहला अंत्योदय, दूसरा above poverty sorry below poverty line और तीसरा अबव पॉवर्टी लाइन। अंत्योदय गरीब से गरीब के लिए राशन कार्ड बनाया गया, एक अलग राशन कार्ड। अगर आपके पास अंत्योदय है मतलब you are गरीब सु गरीब, बहुत गरीब। बिलो पॉवर्टी लाइन आप गरीबी रेखा से नीचे हैं, अबव पॉवर्टी लाइन आप गरीबी रेखा से ऊपर है। मान लो ये पॉवर्टी लाइन है, मान लो ये पॉवर्टी लाइन है, एक इससे ऊपर अबव पॉवर्टी लाइन, इससे नीचे बिलो पॉवर्टी लाइन और इससे बहुत ही ज्यादा नीचे अंत्योदय।
ठीक है, तीन तरीके के राशन कार्ड बनाए गए। 35 किलो आपको अनाज मिलेगा, 5 लीटर आपको केरोसिन मिलेगा, 5 किलो आपको चीनी मिलेगी। एक स्कीम आई थी सरकार की एनएफएस यानी नेशनल FOOD SECURITY एक्ट 2013। इसमें क्या बोला गया, इसके तहत 75% गाँव के लोग, 75% गाँव के लोग और 50% शहर के लोगों को अनाज मिलेगा ही मिलेगा। ये उस उनको वो दी गई श्योरिटी, विश्वास दिया गया सरकार की तरफ से, आप भूखे नहीं मरेंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है। आज अगर करंट पीडीएफ का, पीडीएस का स्टेटस देखिए, पीडीएफ नहीं रही, पीडीएस का स्टेटस देखिए। पीडीएस मतलब पब्लिक, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम देखें तो शुरुआत में पीडीएस जो था वो यूनिवर्सल था। यूनिवर्सल मतलब open to all, open to all, चाहे वो आपके रिच हो चाहे वो आपके पुअर हो, सबको मिलता था, सबको आजादी थी। बट 1992 में एक चेंज किया गया। उन्होंने देखा यार हम तो गरीबों के लिए बनाना चाह रहे थे, तो नॉर्मल अमीर सब इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। 1992 में एक चेंज आया और बोला गया कि अब से ये 1700 ब्लॉक में जाहिर होगा। पहले ऑल इंडिया था, अब 1700 ब्लॉक, और वो भी स्पेशली उनको दे रहे थे जहां पे पुअर थे, जहां पे पुअर थे। तो क्यों दिया गया, ये क्यों किया गया? ताकि गरीब और बैकवर्ड लोगों को मदद मिल सके। फिर भी इसमें कुछ लोग ठीक ठाक थे, तो सरकार ने एक बार फिर से जून 1997 में चेंज किया। क्या किया कि हम सिर्फ गरीबों को ही देंगे, गरीबों को देंगे। और इसमें पहली बार डिफरेंशियल प्राइस पॉलिसी लाई गई। डिफरेंशियल प्राइस पॉलिसी मतलब अगर नॉर्मल पीपल, मिडिल क्लास का बंदा आना चाहता है आ, पर तेरी रेट होंगी बेटा राशन की, अगर 30 रुपए किलो मिल रहा है तो तुझे हम 20 देंगे, वहीं पुअर को हम 2 और 3 रुपए के रेट के हिसाब से देंगे। डिफरेंशियल प्राइस पॉलिसी मना नहीं है मिडिल क्लास को आने के लिए। आइए राशन कार्ड आपने बनवा लिया जैसे ठीक है, नहीं आप उसको सरेंडर कर रहे, राशन कार्ड सरेंडर किए जाते थे कि भाई अगर आप बिलो पॉवर्टी लाइन से अबव पॉवर्टी लाइन में आ गए, अब राशन की आपको जरूरत नहीं है, राशन कार्ड सबमिट करो, दुकान से खरीदना शुरू करो। बट कुछ लोग नहीं माने, कुछ लोगों ने किया, तो सरकार ने डिफरेंशियल प्राइस पॉलिसी लेके आए कि तू आएगा ले राशन, पर बेटा बाहर गेहूँ मिल रहा है 30 रुपए किलो, मैं दूँगा 20, और गरीब को मिलेगा वही 3 और 2 की रेट पे, मतलब वही 2 रुपए किलो गेहूँ, 3 रुपए किलो चावल। 2000 में सरकार ने इसीलिए दो स्कीम लेके आए, अंत्योदय स्कीम और अन्नपूर्णा स्कीम। अन्नपूर्णा स्कीम आई बुजुर्गों के लिए। अंत्योदय योजना तो आप जानते हैं, अंत्योदय मतलब अंत की दया जिसपे की जा सकती है वो है पुअर क्लास, गरीब से गरीब लोगों के लिए योजना जो है, ये दो योजना लेके आए। अंत्योदय योजना मैंने आपको बताया 2000 में आई थी। अंत्योदय योजना 2000 में आई थी। शुरुआत में इसमें क्या बोला गया कि 25 किलो जो है अनाज मिलेगा, जिसमें 2 रुपए किलो आपके गेहूँ और 3 रुपए किलो आपके राइस मिलेंगे। बाद में ये 25 से 35 किलो कर दिया गया, रेट वही थी। उसके बाद ये जो है योजना फिर बढ़ाई गई, दूसरी बार की गई और अब परिवार 50 लाख हो चुके थे, और ऐसे ऐसे ये स्कीम बढ़ाते रहे, बढ़ाते रहे। ठीक है, पीडीएस को बहुत सारी बुराइयाँ भी मिली, जनता ने बहुत बहुत बुराई करी पीडीएस की, बहुत सारे लोगों ने बुराई की। क्या बुराई की? क्योंकि बोले कि भैया अभी भी भूखमरी मर रही है, तुमने राशन की दुकान खोली पर मेरे सामने कल रामू काका खत्म हो गए भूख के कारण, है ना। और तुम्हारे गोडाउन को सरकार ने बोला अरे ऐसे कैसे, अनाज हमारे पास बहुत है। मैं गया देखने तो मैंने देखा कि अनाज सड़ रहा है, अनाज की कमी नहीं है, कमी is with the PDS.
इशू किसके साथ है? इशू तो पीडीएस के साथ है। अरे आपने राशन बटोर के तो रख लिया पर बांट नहीं पा रहे हैं। क्यों नहीं बांट पा रहे? ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। आपका मुनीम, आपका बनिया घपले कर रहा है, लोगों को राशन के समय पे बोलता है राशन खत्म है, और ले जाके बनिया दूसरे बनिया की दुकान पे, प्राइवेट दुकानों पे उस राशन को बेच रहा है, तो प्रॉब्लम हो रही है। एफसीआई के पास बहुत सारा अनाज था, बट सबका सब या तो सड़ रहा था या चूहे खा रहे थे, है ना। और सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि सरकार कहती थी कि भाई तीस पैंतीस मिलियन टन राशन बना के रखो स्टॉक में, हो रहा था पैंसठ पैंसठ मिलियन, मतलब अनाज में कमी नहीं है, ओवरफ्लो हो रहा है, बस बांट नहीं पा रहे हैं, बस बांट नहीं पा रहे हैं। जो डीलर थे पीडीएस के राशन के, जो दुकानदार थे जिन्होंने लाइसेंस लिया हुआ था सरकार से, वो तो घपलेबाजी कर रहे थे, घपलेबाजी कर रहे थे। तो initially availability of food grains जो थी वो शुरुआत में सबको दी गई, और हर परिवार को, हर परिवार को, जैसा कि आप जानते हैं, एक रीजन तो ये हो गया कि पीडीएस वाले जो है मेल प्रैक्टिस घपलेबाजी में इन्वॉल्व थे। दूसरा क्या था, लोगों ने ये बोला कि भाई शुरुआत में आपने सबको राशन देके गलत किया, क्यों? अगर आपको गरीबों की पड़ी थी तो आपको सबको नहीं देना था, अब सब उसका फायदा उठा रहे हैं, तो शुरुआत में राशन सबको दिया गया, सब फैमिलीज जो है यहां से आकर डिस्काउंट प्राइस पे राशन खरीद सकते थे। अब उन्हें आदत लग गई, आदत लगी तो वो अपना राशन कार्ड सरेंडर नहीं करने को तैयार है। तो सरकार ने बोला पीडीएस का फायदा क्या है, पीडीएस आपने हमारे लिए बनाया पर ले इसमें कॉमन दूसरा आदमी भी रहा है। दूसरी बात, आपका दलाली चल रही है यहां पर, आपका जो डीलर है वो गड़बड़ घोटाले में शामिल है, तो इसलिए पीडीएस को जो है वो बहुत बहुत बुराइयां मिली। ऐसे में कॉन्सेप्ट आता है आपको निकल के, role of cooperative society, role of cooperative society या कोऑपरेटिव <laughs> FOOD SECURITY. आपने अमूल का तो नाम सुना ही होगा, आपने मदर डेयरी का नाम तो सुना ही होगा। ये वो कोऑपरेटिव सोसाइटी है जिनके रेट जो है उस इलाके, उस राज्य की सरकार तय करती है। जैसे मदर डेयरी पे जो दूध आप देख रहे हो उसे सरकार डिसाइड करती है, वहां जो फलों के दाम है वो दिल्ली सरकार डिसाइड करती है, अपने आप से नहीं बेचते। वो प्राइस कैसे डिसाइड होते हैं, जनता इसे अफोर्ड कर पाए, क्योंकि फूड FOOD SECURITY का मतलब ही यही है कि अवेलेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड क्या अच्छा भाई, अवेलेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी, तीनों चीजें हो पाए। तो रोल ऑफ कोऑपरेटिव साउथ और वेस्टर्न पार्ट ऑफ कंट्री में तो बहुत सक्सेसफुल रहा। इन्होंने बहुत बहुत मदद की राशन को कम कम रेट पे बांटने की, फल दूध सब्जियों को कम रेट पे देने की। सरकार के अलावा इन्होंने भी स्टेप उठाए। उन्होंने बहुत सारी दुकानें खोली जहां पर वो गरीबों को राशन देते थे, कम रेट पे देते थे। जैसे कि आपका अमूल और मदर डेयरी एग्जांपल। अब आप लोग कह रहे होंगे सर सत्तर रुपए लीटर दूध चल रहा है, कैसा सस्ता है? भाई साहब प्राइवेट से आके लीजिए, एक सौ बीस रुपए किलो भी तक दूध है, अस्सी रुपए अस्सी रुपए किलो तक भी दूध है। और जहां सस्ता है ना तो वहां लेने के लिए हम जाएं कैसे, हमें क्या पता कहां सस्ता है। तो हमें परमानेंट ठिया ठिकाने मिल गए, अमूल और मदर डेयरी मिल गए, दोनों हमें मिले, हमारे जीवन में कुछ खुशियां आ गई। महाराष्ट्र की बात करें तो ADS, academy of development science ने भी कुछ कदम उठाए। ये अकेडमी ने क्या किया, एनजीओ की मदद ली और एनजीओ की मदद से food bank, food grain banks बनाए। आपने अभी तक ATM bank, cash bank, Punjab national bank, Axis bank, SBI bank ये सुना होगा। पहली बार सुन रहे हैं ग्रेन बैंक, अनाज के बैंक। ये क्या होता था, ऐसे एक जगह इकट्ठा करके एक टैंकर सा रख दिया, एक जो जिसमें आपके गेहूं भरते वो ड्राम सा देखा बड़ा सा, वो बीच रोड में कहीं लगा दिया, वहां सब लोग आके जिसका सरप्लस था वो अनाज डाल देते थे और जिसको जरूरत होती थी वो वहां से निकाल लेता था। इस तरीके से ग्रेन बैंक स्टैब्लिश हुए ताकि अनाज जो है गरीब लोगों को गरीब रेट, कम रेट पे बेचा जा सके। वहां जो लोग जो इसकी रखवाली करते थे, ऐसा नहीं कि खुला अनाज डाल दिया चुपके से, तुम तो जाओगे अनाज सारा निकाल लोगे, समझा थोड़ी है पागल, जाके बनिया को बेच दोगे। उसकी रख रखवाली के लिए कुछ लोग एनजीओ वाले लोग बैठते थे और वही लोग डिसाइड करते थे कि भाई किस रेट पे गरीबों को अनाज किसको कितना देना है। सो आई होप कहानी खत्म, मजा आया होगा FOOD SECURITY IN INDIA देख के। मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए बाय। सो, उम्मीद है कि आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा। एक बार फिर से छोटा chapter, cut to cut chapter, without time taking. मैं विश्वास ही नहीं रखता कि इन छोटे छोटे चैप्टर्स को, इतने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को लेंदी लेंदी बना के आपको पढ़ाया जाए। समय कम होता है, टाइम उतना ही लिया जाए जितना नीडी है, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है कि आपकी क्लासेस लेक्चर को मैं लेंदी करके और थोड़ा सा आपको टाइम को डिस्टर्ब करूं या वेस्ट करूं। मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। अगला चैप्टर अगले बार फिर से याद कर रखिएगा। मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और अपने इस स्प्रिंट सीजन को एंजॉय कीजिए। चलिए बाय बच्चों।